हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और हम भी ठीक है। सुबह के ग्यारह बज चुके हैं और मैं सेक रही हूँ फुल के फुल सेक नहीं रही हूँ अभी तक, मैं आटा ही लगा रही हूँ क्योंकि अतुल के पापा नहाने गए तो मैं बाग के किचन में आई हूँ, क्योंकि जल्दी जल्दी अगर मैं फुलके सेक लूँगी तो वो खा के चले जाएँगे, वरना तो फिर वो ढाई तीन बजे आते हैं तो तब तक फिर बना के रखो तो ठंडी हो जाती है, नहीं तो फिर लेट हो जाता है। और ये देखो सब्ज़ी मैंने बनाई है बड़ी की बड़ी यानी मुंगोड़ी, और काफ़ी टेस्टी लगती है मुझे इसकी सब्ज़ी। जब मेरी सिस्टर आती है तो ये वो बड़ी पापड़ वगैरह लेके आती है। इन चीज़ों में वो काफ़ी एक्सपर्ट है, जैसे अकेले ही एक दिन में पाँच छः किलो दाल की बड़ी वो बना लेती है क्योंकि वो पॉलीथीन से बनाती है। और इस उसके इस टैलेंट का मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है क्योंकि वो मेरे लिए लेके आती है। और अभी मैं नहाने जा रही थी कि इतने में बेल बजी और बाहर आया कोरियर वाला। तो क्या आया है, किसके लिए है, ये मुझे नहीं पता है, लेकिन ये मुझे सरप्राइज़ मिला है कि कुछ आया है बाहर। बच्चों का भी फ़ोन आया कि मम्मी आप ले लो, बाहर कोरियर वाला आया है। तो ऐसे कुछ आता है तो खुशी तो होती है क्योंकि घर के लिए कुछ आता है या खुद के लिए कुछ आता है। तो अभी तो मैं एक बार के लिए नहाने जा रही हूँ, लेकिन फिर मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी कि इसमें क्या है, किसके लिए है। और ये है दोपहर का टाइम जब मैं आई हूँ किचन में चाय बनाने के लिए, क्योंकि बाहर गेस्ट आए हुए हैं। गंगानगर में इस बात की खुशी होती है कि कुछ मतलब कोई ना कोई आपके घर आता रहता है और रौनक लगी रहती है, क्योंकि खाली बैठे भी मन नहीं लगता। और ये देखो, ये है टोकनी, टोकनी नहीं है, ये एक मेरा ख़जाना है। इसके अंदर मैं खाने पीने के लड्डू वगैरह रखती हूँ और जब मैं इसमें देखती हूँ तो कुछ ना कुछ निकल आता है, तो काफ़ी खुशी होती है कि हाँ अभी तक इसके अंदर रखा हुआ है, क्योंकि सर्दी में कुछ ना कुछ चाय के साथ खाने में चाहिए होता है। तो चाय बन के रेडी हो चुकी है और ये देखो झटपट मैंने दाल भी बना दी है। दाल मैंने बनाई है उड़द की, इसके अंदर मैंने जैसे मिर्च मसाले लहसुन वगैरह डाल दिया है। घी काफ़ी जम चुका है क्योंकि ये मैंने मलाई का बनाया था। और दाल बन के रेडी है और दाल घी से ही अच्छी लगती है, तो काफ़ी सारा घी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया। और अभी देखो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ तिल के तेल के लड्डू। एक आध मेरे पास कमेंट आए हुए थे कि आप कैसे बनाते हो, ज़रूर बताइएगा। तो घर में रखा हुआ था गोंद और मखाने, जिसके अपन खीर बनाते हैं या प्रसाद में यूज करते हैं ये वाले मखाने। तो मैं इनको ड्राई रोस्ट कर रही हूँ, एक मिनट में ये रोस्ट हो जाते हैं और कुरकुरे हो जाते हैं। जैसे आप तोड़ के देखोगे तो ये कुरकुरे हो जाएंगे, ज़्यादा टाइम इनमें नहीं लगता है। और गोंद को भी मैंने पीस लिया है, ज़्यादा बारीक नहीं, मोटा मोटा, क्योंकि थोड़ा क्रंची क्रंची ही अच्छा लगता है। और ये डाल लिया है मैंने ऑयल जो तिल का है, काफ़ी गाढ़ा और खाने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, टेस्टी भी लगने लग जाता है धीरे धीरे अगर आप खाते हो तो। इसके अंदर मैंने नॉर्मल आटा ऐड कर दिया है, जो मैं फुलके बनाती हूँ वही वाला आटा। पिछली बार मैंने मैदे से बनाए थे, बनाया था, लेकिन अब की बार मैंने आटा ही लिया है, क्योंकि आटा भी जो बाज़ार से लेके आते हैं ना वो ज़्यादा मोटा नहीं होता है, बारीक ही होता है। तो धीरे धीरे मैं इसको फ्राई कर रही हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि हलवे की तरह ही ये सिक जाता है। मैदे में टाइम लगता है क्योंकि उसका कलर चेंज होने का डर रहता है, तो धीमी, बिल्कुल धीमी आंच पे सेका जाता है मैदा। तो यहाँ पे आटा मतलब सिक चुका है अभी मैं इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ गोंद जो मैंने पीस के रख रखा है। वैसे गोंद को थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना चाहिए, जैसे मैंने एक साथ ही डाला है तो ये इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि थोड़ा थोड़ा गोंद डाल के और इसको, क्योंकि गोंद जब फूलता है तो मतलब थोड़ा खुले में फूल जाता है अगर आप थोड़ा थोड़ा करके डालते हो तो। और ये देखो आटा यहाँ पे टाइट हो चुका है, क्योंकि गोंद के जब फूले बनते हैं तो आटा सूखा सूखा भी हो जाता है। तो ये मुझे अच्छा लगता है, ये अलग से आप फ्राई करते हो ना तो उसके अंदर घी ऑयल बहुत ज़्यादा रह जाता है, फिर वो ज़्यादा चिकने हो जाते हैं लड्डू वगैरह। तो इसी वजह से मैंने नॉर्मल आटे के अंदर इसको ऐड कर दिया है। तो आटा यहाँ पे सीख चुका है, मैं इसको हल्का फुल्का यहाँ पे ठंडा कर रही हूँ। फिर इसके अंदर मैं जो मखाने मैंने सेके थे उसका भी पाउडर बना लिया है, वो भी ऐड कर दूँगी। और साथ में चीनी चीनी तो आपको पता है फिर मैं भर भर के ही डालती हूँ, क्योंकि मीठे का तो मुझे शौक़ है। आ, लेकिन फिर मैं चाय फीकी पीती हूँ जब आ, मीठा कुछ खाती हूँ तो उसके साथ, क्योंकि बच्चे डांटते हैं ज़्यादा मीठा नुकसानदायक होता है, फ़ायदेमंद नहीं होता है। और यहाँ पे बिल्कुल मेरे जैसे लड्डुओं के लिए तैयार हो गया है पूरा बैटर। और ये देखो, ये यहाँ पे मैंने गणेश जी के लिए बना दिया लड्डू। सबसे पहले पूरी किचन मैंने क्लीन कर दी है गरम गरम पानी से, फुलके भी मैंने सेक लिए, दाल वगैरह रेडी है, बर्तन धो दिए हैं क्योंकि हाँ बर्तन काफ़ी चिकने होते हैं जब आप ऐसा कुछ काम करते हो तो। किचन के मेट वगैरह भी मैंने पूरे वॉश कर दिए। और अभी मेरा मन था कि मैं किचन को भी वॉश करूं, लेकिन आठ बज चुके हैं, अतुल के पापा मतलब आने ही वाले हैं, तो मैंने डर के मारे फिर किचन को तो नहीं वॉश किया है, क्योंकि डांट पड़ जाती है, सर्दी ज़्यादा है, अगर रात को आप ऐसा कुछ काम <laughs> करते हो तो तबीयत भी ख़राब हो सकती है। इस वजह से अभी मैं जाऊंगी नहाने। और देखो आज मैंने बनाई थी चोटी, जब कोई कैप वगैरह टोपी वगैरह लगाते हैं तो फिर चोटी बनानी पड़ती है, और अच्छी लग रही थी। और वीडियो जैसी भी लगी हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और सब ने जैसे अच्छे अच्छे कमेंट किए और नए साल की शुभकामनाएं दी। तो पिछले साल पिछला साल ज़्यादा अच्छा नहीं रहा था, तो भगवान करे अब ये वाला साल आपके लिए भी अच्छा हो, हमारे लिए भी खुशियों भरा हो। तो वीडियो जैसी भी लगी हो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और ये देखो कितना गर्म पानी चाहिए होता है। और पहले मैं बड़ी बड़ी बातें किया करती थी कि दो दो स्वेटर पहनते हैं लोग, टोपी लगाते हैं, इतना गर्म पानी क्यों चाहिए, तो ये गंगानगर में चाहिए होता है।